अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज जो न्यू टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं वो बेसिकली फूड प्रिजर्वेशन के ऊपर है, जिसमें हम देखेंगे कि हम किस तरह से अपने किसी भी फूड को एक काफ़ी टाइम लॉन्ग पीरियड के लिए अपने फूड को प्रिजर्व कर सकते हैं, मतलब उसकी स्टोर कर सकते हैं। जिसमें हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे क्योरिंग के बारे में। क्योरिंग क्या होता है? क्योरिंग बेसिकली फूड प्रिजर्व करने का ही एक प्रोसेस है, जिसमें हम अपने फूड को बहुत एक लंबे अर्से तक लिए प्रिजर्व कर सकते हैं, उसको स्टॉक करके रख सकते हैं by the addition of salt. Salt को यूज़ करते हुए हम अपने फूड को प्रिजर्व कर सकते हैं। वो किस तरह से कि जब भी हम किसी भी Food Item में, चाहे वो फ़िश हो, मीट हो या वेजिटेबल्स हो, उसमें हम एक सॉल्ट की क्वांटिटी या एक अमाउंट में सॉल्ट को मिलाते हैं और उस फूड को स्टोर कर देते हैं। तो उससे क्या होता है कि हमारी फूड ड्राइंग डिहाइड्रेट हो जाती है, ड्राइंग हो जाती है। मतलब जब हमने उसमें सॉल्ट की कंसनट्रेशन कंसनट्रेशन डाली तो उसके जो वाटर कंटेंट होता है उस फूड के अंदर, वो क्या होता है, वो रिमूव हो जाता है, वो डिहाइड्रेट हो जाता है, जिसकी वजह से हमारा फूड प्रिजर्व हो जाता है। अब वो किस तरह से फूड प्रिजर्व होता है, वो इस तरीके से कि कोई भी बैक्टीरिया हो, कोई भी यीस्ट हो या कोई भी मोल्ड हो, इन तीनों को किसी भी फूड के ऊपर ग्रो करने के लिए मॉइस्चर की ज़रूरत होती है। तो जब हमने उस Food Item में सॉल्ट डाला, वो सॉल्ट क्या करता है, वाटर को रिमूव कर देता है उस Food Item से, मतलब कि डिहाइड्रेशन कर देता है, जिसकी वजह कर जब मॉइस्चर प्रेजेंट ही नहीं होगा तो ये तीनों चीज़ें ग्रो नहीं कर पाएंगी और इस तरह से हम एक वक्त के लिए, एक वक्त तक, एक टाइम पीरियड तक अपने फूड को प्रिजर्व कर सकते हैं। लेकिन अगर हम पहले की बात करें तो डिहाइड्रेशन और भी तरह से हो सकता है कि जो ट्रेडिशनल लोग थे वो डिहाइड्रेशन किस तरह से करते थे, वो ड्राइंग के ज़रिए, मतलब सन का एक्सपोजर देकर भी डिहाइड्रेट कर सकते थे ताकि एक फूड जो एक टाइम पीरियड के लिए स्टोर हो सके। उसके बाद स्मोकिंग के ज़रिए और वाइंड, मतलब हवे से भी, हवे के लिए भी, मतलब कोई भी फ़िश है, कोई भी, जिस तरह से आप अपने पिक्चर पे देख रहे हैं बैकग्राउंड पे फ़िश है, वो उसको हैंग किया हुआ है आपके सन एक्सपोजर पे, सन की रोशनी पड़ रही है, वो आपका जो जितना भी वाटर है वो रिमूव हो जा रहा है, आपके जो मतलब वाटर कंटेंट है वो रिमूव हो जा रहा है उस फूड से। इसके अलावा अगर हम विंड की बात करें तो वाइन से भी आपका जो वाटर कंटेंट है वो रिमूव हो सकता है किसी भी फूड से और आप उसको एक काफ़ी अर्से तक सेव कर सकते हैं, जो कि एक क्योरिंग प्रोसेस में आता है। अच्छा जी, दूसरे तरीके की अगर बात करें कि कौन, मतलब दूसरा तरीका क्या है जिसकी वजह से हम फूड को प्रिजर्व कर सकते हैं, तो उसमें हम कूलिंग की बात करेंगे। कूलिंग क्या मतलब, कूलिंग हम रेफ्रिजरेटर में भी हम कूलिंग प्रोसेस दे सकते हैं। वो किस तरह से कि जब हम कोई भी फूड को मोस्टली जो है हम सलाद, डेयरी प्रोडक्ट्स वगैरह या फिर फ्रेश फ्रूट्स वगैरह हम रेफ्रिजरेटर में रखते हैं। उससे ये होता है कि जब हम इन चीज़ों को रेफ्रिजरेटर के अंदर रखते हैं तो रेफ्रिजरेटर का जो टेम्परेचर होता है वो होता है कम। उस टेम्परेचर में माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो भी हो वो उसकी जो मतलब मोड ऑफ एक्शन होता है, मतलब उसका जो अटैक करने का जो क्राइटेरिया होता है वो स्टॉप हो जाता है, वो स्लो डाउन हो जाता है, या फिर वो जो एंजाइम प्रोड्यूस करता है जिसकी वजह से हमारे फ्रूट ख़राब हो जाते हैं वो एंजाइम भी प्रोड्यूस नहीं हो पाता या बहुत स्लो उसका एक्शन हो जाता है, जिसकी वजह कर हमारे फूड जो हैं जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है हमारे फूड के ऊपर अटैक नहीं कर पाते और हमारा फूड जो है एक प्रॉपर या टाइम सर्टेन टाइम पीरियड के लिए स्टोर हो सकता है। पहले क्या होता था कि रेफ्रिजरेटर जब नहीं था आ, मतलब ट्रेडिशनली लोग पहले क्या करते थे आइस बॉक्स में भी कूलिंग इफ़ेक्ट दे सकते थे या रूट सेलर जो पहले होते थे वो बनाकर भी एक कूलिंग इफ़ेक्ट प्रोड्यूस कर सकते थे किसी भी फूड के अंदर ताकि हम अपने फूड को स्टोर कर सकें। नंबर थ्री की अगर बात करें तो फ्रीजिंग। फ्रीजिंग क्या होता है? फ्रीजिंग एक स्टेट होता है, एक ट्रांजिशन फेज़ होता है। उसमें क्या होता है कि हमारी जो भी लिक्विड फॉर्म है वो सॉलिड में कन्वर्ट हो जाती है। बिल्कुल किसमें? लो टेम्परेचर में। लो टेम्परेचर का मतलब है कि जो हमारा फ्रीजिंग का जो फ्रीज़र का जो टेम्परेचर होता है वो मोस्टली जो होता है माइनस एटीन या माइनस सिक्सटीन होता है। तो इसमें कोई भी जो होता है ट्रांजिशन स्टेट में आ जाते हैं, हमारे जो भी लिक्विड होते हैं वो सॉलिड में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो इसी तरह से जो माइक्रोब्स की भी जो होती है मोड ऑफ एक्शन जो होता है वो भी उनका स्टॉप हो जाता है, वो भी जो होता है एक्ट नहीं कर पाते हैं। तो इस तरह से हम उसमें भी अपने फूड को काफ़ी देर तक स्टोर कर सकते हैं। बहुत से हम अनप्रिपेयर्ड फूड या प्रिपेयर्ड फूड जिन्हें के फ्रीजिंग की ज़रूरत नहीं होती, हम उसे भी स्टोर कर सकते हैं। इसमें फॉर एग्जांपल ये है कि पोटैटो, जब हम पोटैटो को ऐसे ही स्टोर करते हैं तो हम उसे रेफ्रिजरेटर में स्टोर करते हैं, लेकिन जब हम उसके वेफर्स को, पोटैटो वेफर्स को जब हमें स्टोर करना होता है तो जाहिर सी बात है हमें उसे फ्रीज़र में करना होता है, जबकि पोटैटो को तो हमें फ्रीज़र में स्टोर नहीं करना पड़ता। तो इसलिए मतलब फ्रीज़र में हम बहुत से ऐसी चीज़ें भी स्टोर कर सकते हैं जिन जो हैं मतलब जिनको अगर वो अनप्रिपेयर्ड हैं तो उन्हें फ्रीज़र की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जब हम उसको प्रिपेयर्ड फॉर्म में फॉर्म में स्टोर करना है तो हमें उसे फ्रीज़र में स्टोर करना पड़ेगा। नंबर फोर जो है बॉइलिंग है। बॉइलिंग क्या होता है कि एक हम बॉइलिंग का जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है वो हमें पता है हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड। मैं आपको सारे फूड प्रिजर्वेशन के टेक्निक्स तो बता रही हूँ कि हम किन किन तरीके से फूड प्रिजर्व कर सकते हैं। उसके पीछे का भी सिनेरियो बता रही हूँ कि जब अगर हम बॉइलिंग से फूड स्टोर कर रहे हैं तो उस क्या होता है जो हमारा फूड स्टोर हो जाता है। तो इस तरह जब हम बॉइलिंग की बात करते हैं तो हम किसी भी फूड को अगर हम बॉयल कर रहे हैं, किसी भी लिक्विड में हम बॉयल कर रहे हैं, तो उसमें क्या होता है जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, एक हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पर जो है बॉइलिंग पॉइंट है हमारा, उस पर जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म है मोस्टली बैक्टीरिया होते हैं, वो क्या होते हैं किल्ड हो जाते हैं, वो मतलब कि मर जाते हैं, जिसकी वजह से जब माइक्रो ऑर्गेनिज्म ही किल हो गए, जब बैक्टीरिया ही किल हो गए, तो फिर वो हमारे जो फूड है, जो भी आइटम है वो ख़राब नहीं होगा, जाहिर सी बात है। तो इस तरीके से हम बॉइलिंग के ज़रिए भी अपने फूड को प्रिजर्व कर सकते हैं। नंबर फाइव की अगर बात करें तो हीटिंग। हीटिंग और बॉइलिंग में बहुत फ़र्क है। हीटिंग में क्या होता है कि हमें एक सफिशिएंट टेम्परेचर देना पड़ता है, मतलब एक नॉर्मल अमाउंट ऑफ टेम्परेचर, एक मॉडरेट टेम्परेचर प्रोवाइड करना पड़ता है, जिससे माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो होते हैं अपनी चीज़ों को या अपने मोड ऑफ एक्शन को या अपनी ग्रोथ को रैपिडली ग्रो नहीं कर पाते, इंक्रीज़ नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह कर एक सर्टेन टाइम पीरियड के लिए हम अपनी चीज़ों को स्टोर कर सकते हैं। लास्ट मेथड जो है वो है शुगरिंग का। पहले के जो लोग थे मतलब वो शुगरिंग के ज़रिए अपनी चीज़ों को प्रिजर्व तो करते थे, लेकिन उन्हें उन्हें बेसिकली मकसद नहीं पता होता था कि ऐसा हो क्या रहा है जिसकी वजह से हमारा फूड जो है स्टोर हो जा रहा है। तो बेसिकली होता ये है कि जब जो भी हमारा Food Items होता है उसके अंदर जब हम कोई भी शुगर इन्वॉल्व करते हैं, ठीक है, तो उस Food Items में जो भी माइक्रो प्रेजेंट होते हैं तो वो जैसे ही शुगर इन्वॉल्व होता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म के सेल के अंदर से सारे वाटर कंटेंट रिमूव हो जाते हैं शुगर की वजह कर।
जिसकी वजह से उनकी सेल रैप्चर हो जाती है, उनकी सेल ब्रेक हो जाती है, प्लाज्मोलिसिस हो जाती है। प्लाज्मोलिसिस का मतलब बेसिकली होता है ये सेल डेथ। उस माइक्रो ऑर्गेनिज्म की सेल डेथ हो गई, वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म सारे किल्ड हो गए, या माइक्रो ऑर्गेनिज्म ही सारे किल्ड हो गए तो फिर फूड ख़राब कौन करेगा? कोई नहीं करेगा। तो इसके ज़रिए भी हम शुगरिंग के ज़रिए भी हम अपने फूड को एक लंबे टाइम पीरियड तक के लिए स्टोर कर सकते हैं। So that's all of my presentation. Thank you so much. अगर आपको मेरी प्रेजेंटेशन पसंद आई हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर आप फेसबुक पर सुन रहे हैं तो मेरे Facebook Page को फॉलो ज़रूर करें। Thank you.